राधे राधे, जय श्री कृष्णा। Kahani Sangrah में हमारे सभी श्रोताओं का हार्दिक अभिनंदन है। भक्तों, आज हम होलिका अष्टक की पूरी सच्चाई से आपको अवगत कराएँगे। जब हिरण्यकश्यप अपने हरिभक्त पुत्र प्रहलाद को अपनी बहन होलिका की गोद में प्रहलाद को बिठाकर जलती अग्नि में प्रवेश कराता है, हरि कृपा से होलिका की मृत्यु हो जाती है और प्रहलाद बच जाते हैं। भक्ति पर आघात की इसी अवधि को होलिका अष्टक के रूप में मनाया जाता है। ज्योतिषीय मान्यता के अनुसार सभी नवग्रह इस अवधि में उग्र रूप धारण कर लेते हैं। यही कारण है कि इस अवधि में किए जाने वाले शुभ कार्यों को करने से अमंगल की आशंका बनी रहती है। इस वर्ष 2023 में यह अवधि 27 फरवरी से प्रारंभ होकर सात मार्च तक रहेगी। अतः किसी भी शुभ कार्य को करने के लिए यह समय अशुभ माना जाता है। होली के आठ दिन पहले महामृत्युंजय मंत्र का जाप बेहद शुभ माना जाता है। आइए इसकी पौराणिक कथा क्या है जानें। पुराणों की इस कथा के अनुसार फाल्गुन शुक्ल पक्ष की अष्टमी को कामदेव ने महादेव की तपस्या भंग करने की चेष्टा की थी। तपस्या में बाधा उत्पन्न होती देख महादेव क्रोधित होकर अपने तीसरे नेत्र की अग्नि से कामदेव को भस्म कर देते हैं। प्रेम के देवता कामदेव के भस्म होते ही समस्त सृष्टि में शोक की लहर दौड़ गई। अपने पति को भस्म होते देख रति समस्त देवताओं सहित भगवान शिव से प्रार्थना कर पुनः जीवन दान की प्रार्थना करती है। प्रसन्न भगवान शिव रति को पुनः अप्रत्यक्ष रूप से कामदेव को पुनर्जीवन दान का आशीर्वाद देते हैं। अष्टमी को भस्म हुए कामदेव आठ दिन बाद ही रति महादेव से आशीर्वाद के रूप में अपने पति को अप्रत्यक्ष रूप से प्राप्त कर लेती है। वहीं अन्य कथा के अनुसार प्रहलाद की विष्णु भक्ति से क्रोधित उसके पिता दैत्यराज हिरण्यकश्यप ने होली के आठ दिन पहले प्रहलाद को अनेकों यातनाएँ दे मारने की चेष्टा की थी। जब सफल नहीं हुआ तो अपनी बहन होलिका, जिसे अग्नि में न जलने का वरदान प्राप्त था, उसकी गोद में प्रहलाद को बिठा अग्नि में जलाने का प्रयास किया। हरि कृपा से प्रहलाद तो बच गए, परंतु होलिका काल के गाल में समा गई। भक्ति पर आघात की इसी अवधि को हम होलिका अष्टक के नाम से मनाते हैं। इसमें शुभ कार्यों को करने से अमंगल की संभावना बनी रहती है। होलिका अष्टक में अष्टमी को चंद्रमा, नवमी को सूर्य, दसवीं को शनिदेव, एकादशी को शुक्रदेव, द्वादशी को गुरुदेव, त्रयोदशी को बुध, चतुर्दशी को मंगल और पूर्णमासी को राहु उग्र रूप धारण किए रहते हैं एवं नकारात्मकता की अधिकता रहती है, जिसके कारण इसका प्रभाव व्यक्ति के सोचने समझने की क्षमता पर पड़ता है। वहीं होलिका अष्टक के पीछे वैज्ञानिक महत्व भी है। विज्ञान के अनुसार होलिका अष्टक का विज्ञान प्रकृति मौसम के बदलाव से संबंध रखता है। इन दिनों वातावरण में बैक्टीरिया, वायरस अधिक सक्रिय होते हैं। सर्दी से गर्मी की तरफ मौसम के रुख से शरीर पर सूर्य की पराबैंगनी किरणें विपरीत प्रभाव डालती हैं। होलिका दहन होने पर जो अग्नि प्रज्वलित होती है वो शरीर के साथ साथ आसपास के वातावरण में व्याप्त बैक्टीरिया और नकारात्मक ऊर्जा को समाप्त कर देती है। गाय के गोबर से बने कंडे, पीपल, पलाश, नीम आदि अन्य वृक्षों की लकड़ियों से होलिका दहन से निकलने वाला धुआं सेहत के लिए औषधि का कार्य करता है। यही कारण है होलिका अष्टक में उचित खान पान की सलाह दी जाती है। तो भक्तों, ये थी होलिका अष्टक से जुड़ी समस्त जानकारी। आप आपके परिवार पर सदा श्री हरि की कृपा दृष्टि बनी रहे, इसी शुभकामना के साथ अगर आपको हमारी प्रस्तुति अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें।